Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो विशेष रिक्वेस्टेड है, तो आज मैं आपको इस पर जानकारी देने जा रही हूँ। और बहुत कम रिक्वेस्ट मुझे पसंद आती हैं, क्योंकि जो मुझे लगता है कि बेहद ख़ास है, आपको इस बारे में जानकारी होनी ही चाहिए, वो उस पर मैं ज़रूर से बनाती हूँ। क्योंकि ये रिक्वेस्ट जो है थोड़ी डिफरेंट है। एक बच्ची की है अपनी माँ से और उनकी माँ की है मुझसे। तो एक मेरी बहुत ही प्यारी सी इस परिवार के सदस्य हैं, उनका कमेंट आया था कि दीदी हमारी बेटी ने हमसे पूछा था कि हम जब तिलक लगाते हैं तो सर पर रुमाल क्यों रखते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैंने जवाब अभी संतुष्ट करने वाला जवाब दे दिया, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ, तो आप इसे क्लियर ज़रूर करें। तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको और कुछ ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो शायद आप में से कुछ लोग जानते हो, कुछ लोग नहीं भी जानते हो, तो सबके लिए उपयोग में आएंगी। सर्वप्रथम ये जान लीजिए आप कि हमारा शरीर क्या है। मानव शरीर खुद में एक ऐसी जगह है जहाँ तमाम प्रकार की शक्तियाँ निवास करती हैं। अगर हम पॉजिटिविटी सोचते हैं और ऐसा कोई काम नहीं करते जो कि गलत होता है, जवान से ऐसी किसी चीज़ का प्रयोग नहीं करते जो किसी दूसरे व्यक्ति को कष्ट दे, तो आप समझ लें कि आपका खुद का शरीर वो केंद्र है शक्तियों का कि आपको समस्त संसार में और किसी शक्ति की ज़रूरत नहीं है। एक यही साधना, इसी शरीर रूपी शक्ति की साधना अगर आप करते हैं तो आप ईश्वर को भी प्राप्त कर लेते हैं। जी हाँ, तो मैं आपको बता दूँ कि सृष्टि की समस्त शक्तियों के केंद्र हैं शरीर के 7 चक्र। हमारे शरीर में यहाँ से शुरू होते हैं और सर तक आते हैं, 7 चक्र होते हैं। मैं आपको शॉर्ट में बता दूँ, आप लोग कहेंगे तो मैं डिटेल में वीडियो बना दूंगी, क्योंकि डिटेल में बताने में ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हो सकता है इस पर मुझे 2-3 पार्ट बनाने पड़े, क्योंकि ये चर्चा 1 से 2 घंटे की है। तो मैं यहाँ शॉर्ट में बता देती हूँ, सब जानते होंगे इस बात को। सर्वप्रथम चक्र होता है मूलाधार चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र, मणिपुर, अनहात, विशुद्ध, आज्ञा, सहस्त्र। तो ये 7 चक्र हैं जो कि हमारे शरीर में होते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि हम तिलक लगाते समय सर पर हाथ क्यों रखते हैं, या सर्वप्रथम मैं आपको ये बता दूं कि माथे पर तिलक लगाने के पीछे के क्या बिंदु हैं, क्यों लगाते हैं और माथे के बीचों बीच ही तिलक क्यों लगाते हैं। वैसे तिलक शरीर के 16 भागों में लगाए जाते हैं, फिर भी मैं मुख्य आपको बता दूं कि माथे पर तिलक लगाने के पीछे जो बात है वो ये कि माथे के बीच में जहाँ तिलक लगाते हैं वहाँ आज्ञा चक्र होता है, जहाँ हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है, जहाँ शरीर की प्रमुख 3 नाड़ियाँ होती हैं। सर्वप्रथम ईड़ा, पिंगल, सुपन्ना। तो ये होती हैं 3 बहुत महत्वपूर्ण नाड़ियाँ जो कि आकर हमारे माथे पर ही मिलती हैं और इन तीनों को हम त्रिवेणी भी कहते हैं और संगम भी कहते हैं। इसीलिए माथे के बीचों बीच जो है वो तिलक हमेशा लगाया जाता है। तिलक लगाते समय सिर पर हाथ क्यों रखते हैं या सिर को ढकते क्यों हैं या रुमाल क्यों रखते हैं, वो इसलिए कि तिलक लगाते समय सिर पर हाथ जो हम रखते हैं वो इसलिए रखते हैं ताकि सकारात्मक ऊर्जा हमारे शीर्ष चक्र पर एकत्रित हो तथा हमारे विचार सकारात्मक हो, नकारात्मक ऊर्जा हमारे अरीब करीब भी ना हो। क्योंकि तिलक जो है वो एक ऐसी चीज़ होती है, चंदन का हो, ज़्यादातर तिलक चंदन के ही लगाए जाते हैं। चंदन ठंडा हो जाता है और माथे पर जब वो लगता है तो हमारे माथा को शीतलता प्रदान भी करता है। माथे पर कुमकुम क्यों लगाई जाती है, दूसरी चीज़ बता दूँ, ये आपको तीसरी चीज़ बताने जा रही हूँ। तो माथे पर कुमकुम लगाई जाती है, वहाँ आज्ञा चक्र होता है। आज्ञा चक्र के संतुलित रहने से चंचलता में कमी आती है। जैसे होता है कभी कभी हमारे अंदर बैठे बैठे अचानक से बहुत नेगेटिविटी चीज़ें आ जाती हैं। हम लोग मतलब बैठे बैठे रहते हैं और कभी कभी ये भी कल्पना कर लेते हैं कि वहाँ ये दुर्घटना हो गई, वहाँ कहीं कुछ हो गया, कहीं कुछ हो गया, या दिमाग की अलग ही चंचलता चल रही होती है। वो सब चीज़ें भी चल रही होती हैं जिनकी आवश्यकता आपको नहीं होती है। कुछ ऐसी बातें याद आ जाना जिनका प्रेजेंट टाइम से कोई लेना देना नहीं, कुछ ऐसी बातें आ जाना जो भविष्य में है आप जानते ही नहीं हैं। तो इस टाइप की जब चंचलता में कमी आती है, विचार में स्थिरता आती है, और जब विचारों में स्थिरता आती है तो आपके जीवन में लिया हुआ हर फैसला बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है और सटीक होता है। अगर आपके विचारों में स्थिरता है, आप कोई विचार कर रहे हैं सोच समझ के, वो स्थिर है, तो आप समझ लें कि आपको ज़िंदगी में कोई भी चोट नहीं दे सकता है। आप हर फैसला बहुत सोच समझ के करेंगे। तो मैंने आपको इस वीडियो में बताया हम माथे पे तिलक क्यों लगाते हैं और माथे पे जब तिलक लगाते हैं तो सर क्यों ढकते हैं, माथे पर हमें कुमकुम क्यों लगाने चाहिए। अगर आपने देखा हो तो पहले कुमकुम की डब्बियाँ मिला करती थी। I don't know कितने लोगों को याद होगा, ये बहुत पुरानी सी चीज़ है, मेलों में मिल जाती थी, 10 रुपए की डब्बी आती थी, उसमें 5-6 प्रकार की छोटी छोटी रंग बिरंगी बिंदियों की जो रहती थी, और बच्चियाँ महिलाएँ भी जो है उसी से डिज़ाइन बना के बिंदियाँ लगाती थी। आजकल मार्केट में स्टोन वाली कई प्रकार की बिंदियाँ आ गई हैं, वो भी लगा सकते हैं, लेकिन अति उत्तम कुमकुम की बिंदी होती है, हमें उसी को जब मंदिर में पूजा करते हैं तो हल्का सा माथे पे लगाया जाता है। इसी प्रकार से शरीर के 16 भागों में चंदन कुमकुम लगाया जाता है, दोनों बाजुओं के अगल बगल, माथे पर, गले में, कई जगह लगाया जाता है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इसे डिटेल में कर दूंगी, क्योंकि इस वीडियो बना पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। क्योंकि हर जगह तिलक लगाने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है। अगर हम यहाँ लगा रहे हैं तो महत्वपूर्ण उद्देश्य है। जैसे जब हम लोग हवन करते हैं, हवन के अंत में उठते हैं तो आपने देखा हो पुरुषों को जो तिलक लगाते हैं वो यहाँ लगाते हैं, माथे पर लगाते हैं और दोनों भुजाओं पर भी लगाया जाता है। जो हवन की राख होती है अंत में भभूति जिसे हम कहते हैं, वो लगाई जाती है। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ, और जो मेरी बहुत ही प्यारी सी सब्सक्राइबर उन्होंने मुझसे कहा था दीदी इस पर वीडियो आप मुझे यहीं क्लियर कर दो, तो मैंने उनसे कहा था कि मैं वीडियो बना दूंगी। कुछ कमेंट जो है वो इंस्टा पर बहुत तेज़ी से आए हैं कि दीदी आप कैसे अपनी दिनचर्या चला रही हैं, क्या खाती हैं, कैसे एक्सरसाइज करती हैं। तो देखिए मैं इस पर वीडियो बना देती हूँ, आपको वीडियो मिल जाएगा। और मैं इससे नेक्स्ट वीडियो बना दूँ। कुछ लोग नाराज़ भी हो गए, दीदी आप कुछ बता ही नहीं रही हैं, क्यों, क्या आप मुझे पसंद नहीं करती हैं, आप हम लोगों से प्यार नहीं करती, क्यों छुपाती हैं इतनी चीज़ें। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलें। जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.